हेलो नमस्कार, वेलकम टू study 24। मैं राजू कुमार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, 1140 पदों पर नई भर्ती आई है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी JSSC, Jharkhand staff selection commission. और योग्यता जो देख सकते हैं यहाँ पे ग्रेजुएशन पास रखा गया है, क्योंकि ग्रेजुएशन पास के लिए ही ये वैकेंसी बहुत दिनों से अटकी पड़ी थी, लेकिन इस बार निकाल दी गई है। तो मौका अच्छा है, आप लोगों के पास मौका बहुत अच्छा है, ढेर सारी वैकेंसीज आ रही हैं और भी आने वाली है। तो इसमें देख लीजिए उम्र सीमा जो है 18 से 35 वर्ष रखा गया है और 18 सितंबर से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और भी डिटेल्स जो है मैं आपको इस वीडियो में ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर आपको दिखाऊंगा और जो भी डिटेल्स हैं चलिए देख लेते हैं। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों, हम आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं, तो आप लोग कम से कम लाइक तो ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ताकि मैं जब भी अगला वीडियो डालूं तो आपको आसानी से मिल जाए। तो चलिए मैं ले चलता हूं ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोगों को। तो यहाँ आप लोग देख पा रहे होंगे मैं government of Jharkhand, Jharkhand staff selection commission के वेबसाइट पे हूँ, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग। और यहाँ नीचे आने के बाद आपको व्हाट्स न्यू में देखिए ये है नोटिफिकेशन, इसे हमें डाउनलोड करना होगा, तो इसे हम पहले डाउनलोड कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे डाउनलोड कर लिया है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से जो ये विवरणिका निकाली गई है, नोटिफिकेशन निकाली गई है, विज्ञापन संख्या तीन दो हज़ार उन्नीस। तो इसके लिए मैं आ, जो मुख्य मुख्य बातें हैं मैं आपको इसमें दिखाने वाला हूं ताकि वीडियो लंबा ना हो। तो चलिए सबसे पहले जो जानकारी आपके लायक है मैं उससे पहले दिखा देता हूं। यहाँ देख सकते हैं आप लिखा हुआ विज्ञापन संख्या तीन दो हज़ार उन्नीस झारखंड सामान्य योग्यताधारी स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2019। तो ऐसा नहीं है ये दूसरे राज्य के भी कैंडिडेट शामिल हो सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आपको और भी कुछ दिखाता हूँ। तो वीडियो को फुल स्क्रीन कर लें तो अच्छा दिखाई देगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं परीक्षा शुल्क, सबसे पहले परीक्षा शुल्क देख लेते हैं, इसके बाद सीटों सीट वगैरह जो है पूरा डिटेल से देख लेंगे। तो सी परीक्षा शुल्क जो है यहाँ एक हज़ार रुपये रखा गया है, वन थाउजेंड रुपीज़। और परीक्षा शुल्क जो है, परीक्षा शुल्क में छूट जो है सिर्फ झारखंड राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा शुल्क जो है ढाई सौ रुपया रखा गया है। और झारखंड राज्य के स्थानीय निवासी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति कोटि से इतर कोटि के अभ्यर्थी द्वारा रियायती दर पर परीक्षा शुल्क भरे जाने की स्थिति में उनके आवेदन को रद्द करते हुए उनकी अभ्यर्थिता समाप्त कर दी जाएगी। अगर आप बाहर से हैं किसी दूसरे स्टेट से या ओबीसी वगैरह से हैं तो उनको छूट नहीं दिया गया है। जितना भी छूट मिला है, ढाई सौ रुपया जो शुल्क लग रहा है वो सिर्फ झारखंड के एससी एसटी को है और बाकी ऑल इंडिया में कहीं से भी आप भर रहे हो या किसी भी कैटेगरी से हो तो आपको एक हज़ार रुपये शुल्क लग जाएगा। और चलिए क्या क्या मुख्य बातें हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। और अगर यहाँ पे भी एक इम्पोर्टेंट बात दी गई है, देख लीजिए, अगर आपने 2015 में आवेदन दिया था, परीक्षा दिया था, तो यहाँ पे कह रहा है कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा संयुक्त स्नातक स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा 2015 अंतर्गत विज्ञापन संख्या 14 2015 और 15 2015 में सम्मिलित सम्मिलित हुए आवेदकों को पुनः आवेदन देना होगा। ठीक है, तो पहले वाले कैंडिडेट को भी आवेदन करना होगा। और अब देख लेते हैं सीटों की संख्या, जो रिक्तियों का विवरण है, कितना सीट है वो देख लीजिए। तो सीट वाइज देख लीजिए कौन-कौन से पोस्ट के लिए कितनी सीट खाली है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के लिए जो है टोटल तीन सौ बासठ सीट खाली है, जिसमें जनरल के लिए 155 है, एससी अनु एसटी के लिए 43 है, अनु अनुसूचित जाति के लिए यानी एससी के लिए 48 है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 42 है और पिछड़ा वर्ग के लिए 38 है और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए ईडब्ल्यूएस के लिए 36 है। तो इसी प्रकार से टोटल जब जोड़ने पे होता है तीन सौ बासठ। और इसके नीचे देखिए दूसरा पोस्ट है, ये है पोस्ट प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी, इसके लिए 223 सीटें हैं और जनरल के लिए इसमें देखिए 90 सीट है, ठीक है। और अनुसूचित जनजाति के लिए एसटी के लिए पैंसठ है और अनुसूचित जाति के लिए 18 है, और अति पिछ, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 15 है और पिछड़ा वर्ग के लिए देखिए 13 है और आर्थिक रूप से ईडब्ल्यूएस के लिए 22 है। इसी प्रकार से नीचे देखेंगे प्रखंड कल्याण पदाधिकारी के लिए, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी के लिए एक सौ उनचालीस सीटें हैं और ये जो है डिटेल आप देख सकते हैं। और देखिए नीचे ले चलता हूं मैं और आपको ये है अंचल निरीक्षक, अंचल निरीक्षक सह कानूनगो, इसके लिए 170 सीट टोटल है, जिसमें जनरल के लिए उनहत्तर सीटें दी गई हैं। और ये देखिए सहकारिता प्रसार पदाधिकारी के लिए देखिए 241 सीटें हैं टोटल। और देखिए प्लानिंग असिस्टेंट के लिए पाँच सीटें हैं। तो टोटल 1140 सीट होता है, जिसमें आप लोग जो हैं बिहार से, अगर झारखंड के बाहर से हैं, किसी भी राज्य से हैं, ज़्यादातर तो बिहार और उत्तर प्रदेश वाले भी भरते हैं, तो उन लोगों के लिए कहना चाहूँगा कि आपको आरक्षण नहीं दिया जाएगा। आप चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, वहाँ जाके आपको जनरल, जनरल में जगह दिया जाएगा, आपको आरक्षण का लाभ नहीं दिया जाएगा। और देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है यहाँ पे देख सकते हैं, सहायक प्रशाखा प्रशाखा पदाधिकारी, प्रखंड आपूर्ति पदाधिकारी और कल्याण, प्रखंड कल्याण पदाधिकारी और ये अंचल निरीक्षक सह कानूनगो के लिए सभी पोस्टों के लिए स्नातक या समकक्ष डिग्री रखा गया है। और भी कुछ जानकारियां हैं, देख लेते हैं। और एज देखिएगा दोस्तों, एज जो है न्यूनतम उम्र सीमा जो रखा गया है 21 वर्ष है। मैंने थंबनेल में शायद गलती से 18 लिख दिया था, लेकिन देखिए यहाँ पे मैं सुधार कर दे रहा हूँ। 21 वर्ष न्यूनतम उम्र सीमा जो है 21 वर्ष है और जनरल के लिए अधिकतम उम्र सीमा जो है 35 वर्ष है। वहीं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए अनुसूची एक एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो पुरुष के लिए जो है सैंतीस वर्ष है और अनारक्षित अत्यंत पिछड़ा और महिला अनुसूची एक और एवं पिछड़ा वर्ग अनुसूची दो के लिए अड़तीस वर्ष है और एस सी एस टी के लिए चालीस वर्ष एज अधिकतम रखा गया है। और चलिए कुछ नया देखते हैं। यहाँ पे जो है मुख्य जो डेट वगैरह है, कब ऑनलाइन करना है और क्या सबमिट करना है, एप्लीकेशन फ़ीस जो वगैरह जो है उसका डिटेल देख लीजिए। तो क में है, यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठारह नौ दो हज़ार उन्नीस से ग्यारह बजे से लेकर पूर्वाह्न से सत्रह दस दो हज़ार उन्नीस की मध्य रात्रि तक आप आवेदन ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और परीक्षा शुल्क का भुगतान देखिए, परीक्षा शुल्क का भुगतान आप इक्कीस दस दो हज़ार उन्नीस तक की मध्य रात्रि तक भी कर सकते हैं। और फोटो एवं हस्ताक्षर अपलोड करने कर आवेदन का प्रिंट आउट लेने का अंतिम समय सीमा जो है देख सकते हैं तेईस दस दो हज़ार उन्नीस तक आवेदन को प्रिंट कर सकते हैं और हस्ताक्षर वगैरह जो है अपलोड कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे घ में है दिनांक चौबीस दस दो हज़ार उन्नीस से दिनांक छब्बीस दस दो हज़ार उन्नीस तक उन्नीस तक ऑनलाइन आवेदन पत्र में की गई किसी भी अशुद्धि प्रविष्टि को संशोधित करने के लिए पुनः खोली जाएगी। तो चौबीस दस से लेकर छब्बीस दस दो हज़ार उन्नीस तक आप जो अगर आवेदन में आपका कुछ गड़बड़ हो जाता है तो चौबीस दस दो हज़ार उन्नीस से लेकर छब्बीस दस दो हज़ार उन्नीस तक आप आवेदन को सुधार कर सकते हैं। और चलिए कुछ देखते हैं। नीचे देख सकते हैं यहाँ पे अब इधर से अब आप यहाँ पे दिया गया है कि पदों का विकल्प, परीक्षा का स्वरूप, यहाँ पे यहाँ से नीचे आपको सिलेबस वगैरह के बारे में दिया गया है। तो सिलेबस वगैरह के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो उसमें आप लोग देख लीजिएगा विस्तार से। तो वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। लगभग सभी जानकारियाँ जो फॉर्म भरने के लिए आवश्यक थी वो मैंने आपको उपलब्ध करवा दिया है। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैंने लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप डायरेक्टली इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं मिलूँगा नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट अपडेट के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए बाय, जय हिंद।